नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। MBN Network पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट यानी कि CAA के तहत भारतीय नागरिकता के लिए गृह मंत्रालय ने वेब पोर्टल लॉन्च कर दिया है। पाकिस्तान, अफगानिस्तान और bangladesh से भारत आए गैर मुस्लिम शरणार्थियों से नागरिकता के लिए आवेदन मांगे गए हैं। ये तो एक सूचना है, लेकिन mamata banerjee और दक्षिण भारत से CAA के विरोध में आवाजें आना शुरू हो गई हैं। और mamata banerjee ने तो विद इन अ मिनट उन्होंने ट्वीट कर दिया था कि वो इसके खिलाफ हैं। उसके बाद उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने कहा कि वो इसको लागू नहीं होने देंगी अपने स्टेट में। अच्छा, ये आवाज़ें सर्वाइवल के लिए हैं या कि उनका वोट बैंक जो है वो खिसक रहा है इसलिए है? इसी पे बात होगी आज। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको प्रशांत किशोर के उस बयान पे भी ले जाती हूँ जिसमें उन्होंने ये कहा है कि भाजपा बंगाल में एक बड़ी पार्टी बन के उभरने वाली है। प्रशांत किशोर कभी mamata banerjee के पॉलिटिकल एडवाइजर भी रहे हैं और ये उनका एक अनुमान हो सकता है, लेकिन जो हालात हैं उनको देखते हुए ऐसा लग नहीं रहा कि वेस्ट बंगाल में ममता दीदी को बीजेपी के साथ अच्छी खासी फाइट देनी पड़ेगी अपने आप को आगे निकालने के लिए। और बीजेपी ने भी अपने पूरे घोड़े खोले हुए हैं। वजह चाहे अब ये CAA हो या फिर उनका चहेता शाहजहां शेख हो या फिर संदेश गली की घटना हो या फिर वो राशन घोटाला हो। और शेख इस समय cbi की कस्टडी में है और उससे पूछताछ शुरू हो चुकी है। ये सब चीजें मिला करके आ, mamata banerjee को एक डर पैदा कर रही हैं आने वाले चुनाव के दिनों के लिए। mamata banerjee ने अब CAA पर भी बयानबाजी शुरू कर दी है। You can say कि वो उलझी हुई हैं इसमें, बजाय इसके कि वो अपनी कोई स्ट्रेटजी बनाए किस तरीके से उन्हें चुनाव लड़ना है 2024 का, वो इस समय CAA में उलझ गई हैं। ऑलरेडी वो शेख के मामले में उलझी हुई थी, ये एक दूसरा और फैक्टर उनके सामने आ गया है। अब देखिए, असम के मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma, उन्होंने राष्ट्रीय नागरिक पंजीयन यानी कि एनआरसी को लेकर के एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने ये कहा है कि एनआरसी के लिए आवेदन किए बिना अगर किसी व्यक्ति को नागरिकता मिल जाती है तो वो इस्तीफा देने वाले पहले व्यक्ति होंगे। अब आप इसका मतलब समझिए।
दरअसल CAA को देश में लागू कर दिया गया है। ऑब्वियसली आपको मैंने बताया कि उसके लिए पोर्टल लॉन्च हो गया है, लोग वहां आवेदन कर सकते हैं। वहीं असम में इसका विरोध हो रहा है और लोगों का कहना है कि इससे बाहरी लोग राज्य में भर जाएंगे। आप जानते ही हैं कि 11 तारीख को पूरे देश में CAA लागू कर दिया गया है, जिसके बाद केरल के एक राजनीतिक संगठन ने इस पर रोक लगाने के लिए, यानी कि CAA पे रोक लगाने के लिए supremecourt का दरवाजा भी खटकाया है। सब लोग जा सकते हैं, सबको आज़ादी है, हमारा संविधान ऐसा है जिसमें सबको अपनी बात कहने की आज़ादी है। तो वो supremecourt गए हैं और इनका ये कहना है कि नागरिकता संशोधन कानून धर्म के आधार पर मुसलमानों के खिलाफ भेदभाव करता है। ये ओवैसी जी कह रहे हैं इनडायरेक्टली। बीजेपी ने लोकसभा चुनाव से ठीक पहले CAA का जो दाव चला है उसका सबसे बड़ा प्रभाव पश्चिम बंगाल और असम की सियासत पे पड़ने वाला है। अधिसूचना का ऐलान होते ही पश्चिम बंगाल में बीजेपी और मतुआ समुदाय के जश्न मनाए गए थे। इन समुदायों ने जश्न मनाए, दिवाली मनाई, लेकिन असम में अखिल असम छात्र संघ ने विरोध करते हुए आंदोलन तेज करने का ऐलान कर दिया है। इवन उन्होंने CAA की प्रतियां भी फूकी। पश्चिम बंगाल में बीजेपी के लिए CAA का मुद्दा सियासी मुफीद साबित हो सकता है, तो असम में टेंशन बन सकता है। बंगाल में क्लीन स्वीप का सपना देख रही mamata banerjee के लिए बहुत बड़ा चिंता का कारण बन गया है। यानी कि यूं कहिए इसे एक लाइन में कि बीजेपी ने ममता दीदी की चिंता बढ़ा दी है। मतुआ समुदाय के बारे में ये कहा जाता है कि बंगाल का सियासी गणित काफी हद तक मतुआ मतों पर टिका रहता है और ये भी माना जाता है कि मतुआ वोट जिस तरफ भी खिसक जाए उस तरफ का ही पलड़ा भारी हो जाता है। बंगाल में लगभग एक करोड़ अस्सी लाख, एक करोड़ अस्सी लाख, आप अंडरलाइन कीजिए कितनी बड़ी संख्या है, मतुआ समुदाय के मतदाता हैं जो किसी भी दल का खेल बनाने और बिगाड़ने की ताकत रखते हैं। और पश्चिम बंगाल के नादिया और उत्तर दक्षिण और दक्षिण 24 परगना के जिलों की कम से कम 4 लोकसभा की सीटों में ये समुदाय एक तरह से यूं समझिए कि जजमेंटल है। ये वहां निर्णय करते हैं कि कौन सी आ, पार्टी जीत सकती है। और CAA के मुद्दे पर बीजेपी ने 2019 के लोकसभा चुनाव में बनगांव और रानाघाट की सीट जीती थी। ये किसी को भूलना नहीं चाहिए। दरअसल CAA का मुद्दा मतुआ समुदाय के लिए बेहद बेहद खास है। इस अहमियत को समझने के लिए मतुआ समुदाय के इतिहास में थोड़ा सा मैं आपको ले जाना चाहूंगी। मतुआ समुदाय पूर्वी बंगाल और अब bangladesh से आए हिंदू शरणार्थी हैं। जातियों की श्रेणी में इन्हें दलित समुदाय के तौर पे रखा गया है और इन्हें नामशूद्र कहा जाता है।
पश्चिम बंगाल में बंगाल से आए मतुआ समुदाय के लोग काफ़ी समय से स्थायी नागरिकता की मांग करते रहे हैं। ये हिंदू शरणार्थी हैं जो देश के विभाजन के दौरान और बाद के दशकों में bangladesh से भारत पहुंचे थे। मतुआ समुदाय की तरह राजवंशी समुदाय को भी CAA का लाभ है। राजवंशी भी हिंदू हैं। 1971 से इन लोगों को अब तक नागरिकता नहीं मिली है। और पश्चिम बंगाल के चार जिले यानी कि नादिया, उत्तर 24 परगना, दक्षिण 24 परगना और पूर्वी वर्धमान में मतुआ समुदाय का अच्छा खासा इम्पैक्ट है। इसी तरह से पश्चिम बंगाल की कुल 42 लोकसभा सीटों में 10 अनुसूचित जनजाति की सीटें हैं। इनमें से चार लोकसभा सीटों पर मतुआ संप्रदाय का प्रभाव है। तो अब आप समझ लीजिए, मतुआ के साथ साथ राजवंशी समुदाय की भी स्थायी नागरिकता की बहुत पुरानी डिमांड है उनकी। और कूच बिहार, जलपाईगुड़ी, अलीपुरद्वार आदि में राजवंशी समुदाय की आबादी अच्छी खासी है। ऐसे में राजवंशी समुदाय का असर उत्तर बंगाल की चार पांच लोकसभा सीटों पर है और कुल मिलाकर के राज्य की चौथाई लोकसभा सीटों पर CAA कानून का सीधा असर हुआ है। और CAA के कानून से जिन सेगमेंट्स को फायदा होने वाला है, उन लोगों में बंगाल में 2019 के लोकसभा चुनाव में खुलकर बीजेपी का साथ दिया था उन लोगों ने। बीजेपी ने ये कहा था कि हम ये लेकर के आ रहे हैं CAA, आपको नागरिकता दी जाएगी। एंड ये मुझे शुरुआत में ही बताना चाहिए था और वैसे आपको पता भी है कि मोदी और शाह, उन्होंने जो कहा वो उन्होंने करके दिखाया और वो अब वहां जाकर के ये कह सकते हैं कि हमने आपसे ये कहा और हमने ये करके दिखा दिया, अब आपको नागरिकता मिल सकती है। This is the problem of Mamata दीदी। यही वजह है कि CAA कानून की अधिसूचना जारी होने के बाद बीजेपी को बंगाल में सियासी फायदे की उम्मीद है और उधर mamata banerjee कह चुकी हैं कि वो CAA को लागू नहीं होने देंगे। ममता कहती हैं कि ये अगर लागू होगा तो वो न जाने क्या-क्या कर देंगे। बहुत कुछ कह रही हैं। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने काफ़ी बयानबाजी करी और mamata banerjee ने इस कानून को लागू करने में ढीला डाला, आ, ब्ला ब्ला बहुत कुछ कहा उन्होंने। और एक चीज़ तो है, बीजेपी को इसका फायदा मिलने वाला है और mamata banerjee की टेंशन बढ़ा दी है बीजेपी ने, सबसे बड़ी बात यह है। अब mamata banerjee भी बोलने में, अटैक करने में, खेला करने में बड़ी माहिर है। उन्होंने उसी समय, मतलब जिस समय इसकी घोषणा होती है Twitter हैंडल पे उन्होंने उसी समय विद इन टू मिनट उन्होंने ट्वीट किया एंड उसके 15-20 मिनट के बाद ही उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि वो इसको लागू नहीं होने देंगे। अब आप, मैं थोड़ी सी बात आपको ये समझाना चाहती हूँ कि वो लागू नहीं होने देंगी तो उसमें वो अड़ंगा लगा सकती हैं। कैसे? इस तरीके से कि अगर आपको पता है आप पासपोर्ट बनवाते हैं तो पासपोर्ट तो सेंटर के अंडर में आता है ना, केंद्र सरकार ही पासपोर्ट आपको देती है, लेकिन पासपोर्ट जिस दिन आपको मिलता है उससे पहले आप किन-किन लोगों से मिलते हैं। आपने एक बार अप्लाई कर दिया, उसके बाद केंद्र सरकार प्रदेश सरकार को ये कहती है कि आप फलां व्यक्ति के बारे में सारी जानकारी निकाल करके हमें दें, उसका बाकायदा सत्यापन होता है। यानी कि आप जानते ही हैं कि हर हर सिटी में एलआईयू का एक बड़ा सेगमेंट रहता है, पुलिस के साथ पुलिस कार्यालय में ही उनका कार्यालय होता है। ये बड़ा इम्पोर्टेंट विभाग होता है एलआईयू का। और ये अब इस पे जो कंट्रोल होता है वो प्रदेश सरकार का ही होता है। तो अड़ंगे अगर लगाना चाहेंगी तो वो बहुत तरीके हैं उन पे, और अगर केंद्र सरकार सख्त हो जाएगी तो वो कहीं भी रायता नहीं फैला सकती हैं। बस ये एक फ़र्क है कि वो कैसे अड़ंगे लगा सकती हैं। तो वो अड़ंगे इस तरीके से लगाएंगी कि एलआईयू से वेरिफिकेशन करने का जो एक प्रोसीजर होता है उसमें वो अड़ंगा लगा सकती हैं, और अगर वो ना हो तो जैसे आपको पासपोर्ट नहीं मिलता है वैसे ही आपको नागरिकता नहीं मिलने के लिए भी आप तैयार रहिए। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे पासपोर्ट मिलता है वैसे ही आपको नागरिकता मिलेगी। और अगर आपका स्थानीय वेरिफिकेशन नहीं हुआ तो आपके डॉक्यूमेंट अधूरे रहेंगे और केंद्र सरकार उसको ओके नहीं करेगी। जब तक एलआईयू की रिपोर्ट नहीं लग के जाएगी तब तक आगे नागरिकता मिलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो ये वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत करने की कोशिश करेंगी, इससे ज़्यादा वो कुछ नहीं कर सकती। और जब इस पे भी कोई नया नियम आ जाएगा तो ममता दीदी फिर चुपचाप बैठ जाएंगी। कुल मिला के स्थिति जो है वो ये है कि CAA ने ममता दीदी की टेंशन बढ़ा दी है। अब जो समुदाय जिनकी हम चर्चा कर रहे थे वो ऑब्वियसली बीजेपी को सपोर्ट करेंगे। अब ममता दीदी की धड़कनें इसीलिए बढ़ी हुई हैं कि अब तक तो सारे वोट उनको मिल रहे थे, अब अब ये विभाजन हो जाएगा, इसलिए उनका संकट बढ़ा हुआ है। तो दोस्तों, आपने मेरे साथ ये पूरा वीडियो देखा, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मैं चाहूँगी कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस पे आप अपनी राय भी दें, इसे आप लाइक करें। ये मेरा निवेदन है आपसे कि लाइक का बटन दबाएं और इसे आप दोस्तों में शेयर भी कर सकते हैं, ताकि पता तो चले कि CAA का इम्पैक्ट क्या है, क्या है CAA, क्यों ममता दीदी इतनी परेशान है। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल subscribe नहीं किया है तो मेरे चैनल को आप subscribe भी कर लीजिए, ताकि मेरे सारे कंटेंट आपको सबसे पहले मिले। और एक बहुत ही ज़रूरी आग्रह है मेरा आपसे कि आप बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ताकि जो मेरे नोटिफिकेशन है आपको सबसे पहले मिले। अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।